इंदौर में लगातार नकली शराब पीने से हो रही मौतों के बाद अब इंदौर आपकरी भाग हरकत में आ गया है और जूनी इंदौर ताना शेतर के खाती वाला टेंक में एक फ्लैट पर छपमार कारवाही करते हुए लाखों रुपए की अंग्रेजी देशी शराब और पीर जब्त की मौके पर टीम ने एक आरुपिक गरफतार भी किया है इंदौर में नकली शराब पीने से अब तक 6 लोगों की मौत हो चुकी है वहीं इंदौर पुलिस ने आज इस बात का खुलासा भी किया है कि मौत नकली अंग्रेजी शराब पीने से हुई है जिसके पाती वाला टेंक में रोयल एंपायर बिल्डिंग के एक फ्लैट में काफी समय से अवेद शराब बेचने का कारुबार चल रहा है सोचना मिलने के बाद आज आपका रिभाग की टीमों ने मिलकर फ्लैट पर छापमार कारवाही की तो वहां से बड़ी मात्रा में लाख टीम को अशंगा है कि अंग्रेजी शिराब नकली है इसलिए टीम शिराब की एफ एसल से चांच करवा रही है अगर शिराब नकली निकली तो आरोपी पर रासुका के तहत कारवाही की चाहिए की टीम ने लागों की शिराब जब्त कर वहाई तो लूट ली लेकिन सवाल य कर रहा होता तो शिराब नकली शिराब पीने से छे लोगों की मौथ नहीं हुई होती है आज हमको एक मौका मिला तो हमारी टीम जिसका नित्रत्वा हमारे कंट्रोलर राजी दुवेदी कर रहे थे और शाली नीं सिंग इन दोनोंने मिलकर एक योजना बनाकर इस प्रक्रेंट को अंजाम जिए जिसमें भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब जिसकी गुनवत्ता सब्सक्राइब करके रहे तो आज हमारे को मुगा मेला और हमने इसका इन्वेस्टिकेशन कर रहे हैं इसके मोबाइल और इसके कॉल रिकॉर्ड्स वगरा की जानकारी लेकि हम इसमें पता लगाएंगे यह कहां से लेकर आ रहा था और इसमें जो जो इन्वाल भी होगा हम उसके विरुद कठोर कारवाई करेंगे और चुंकि इस प्रकार कहती इसमें एक आरोपी है इसमें हमारता अलग-अलग ब्रांड की जैसे मैकडॉल रम की बारा बोतल मैकडॉल नंबर वन विस्की की बारा बोतल रॉयल चैलेंज की सतर बोतल रॉयल स्टैक की दस बोतल ब्रेंडर प्राइट की बारा बोतल इस पतार 116 बोतल और किंग फिशन स्ट्रॉंग की बीर लगबत तेवी वह भी जप्त की गई है और देशी मजरा के पचास पाव तेहुत्तर प्लेन पाव यह टोटल एक सो तेवीस पाव जप्त कि अनुमानित कीमत लाखों रुपे हैं यूवक का नाम है यह हेमन शर्मा हेमन शर्मा को पकड़ा है इसको वैस ओफ राइट्स के लिए इन दौर सतवरेस खान की रिपोर्ट